नमस्कार दोस्तों, Study with Happiness में आप सभी का स्वागत है और दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो अभी DSSB का एक्जाम चल रहा है दास ग्रेट टू यह जो एक्जाम है दोस्तों मल्टिपल शिफ्ट के अंदर चल रहा है तो इसका मैं आपको थोड़ा स एक्जाम नहीं हुआ है तो वो जो है अगर इस चीज को ध्यान पूरवक्त सुनेंगे तो निश्ची दूरूप से उन्हें इस एक्जाम में फाइदा होने वाला है सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको थोड़ी से जनरल इंस्ट्रक्शन दे लेता हूं यह कई जगा पर ए है आप रख सकते हैं वहाँ पर और उन्होंने यह कहा है कि आप अपनी जिम्मेदारी पर रखिया मगर फिर भी वह लोग स्क्यूर्टी उसकी करती है क्योंकि जब बैग लेने जाते हैं तो आप से पूछा जाता है इसके अंदर मोवाइल है या नहीं है तो आप इस चीज स आप देखेंगे reasoning है, general awareness है, math है, English और Hindi यह इसी करम में आ रहे हैं ठीक है और आप इसका करम चेंज नहीं कर सकते हैं ऐसा नहीं कर सकते कि पहले आप जो है general awareness कर लें या पहले आप math कर लें उसके बाद जिस करम में दे रखा है उसी करम में आपको करना है अब देखिए जैस आपने reasoning के 20 question कर लिए, फिर वो screen lock हो जाएगी, आप submit कर देंगे और फिर उसके बाद reasoning का ही part 2 खुल का आएगा, ठीक है, तो यानि कि reasoning आपको दो बार करने को बिलेगी, दो पार्टों में करने को बिलेगी, फिर जब आप इसे submit कर देंगे second वाले part को, उसके बाद आप जा अगर आपने एक भी सवाल पर जाद समय दिया, reasoning के बात कर रहा हूं मैं दोस्तों, क्योंकि math में एक बार को idea लग जाता है, कि ये सवाल हमसे होगा या नहीं होगा, मगर reasoning में आदमी जो है, वो सवाल से लड़ने लगता है, तो ऐसे में क्या होगा, कि कई लोगों के साथ ऐ सकता है, ठीक है, क्योंकि number बराबर हैं, चाहे reasoning करो, या फिर आप math करो, इसलिए कम से कम सारे question को देखना बहुत जरूरी है, अगर आप सारे question को तक पहुंची नहीं पाएंगे, तो अपर आपके selection के chances जो है, वो और भी कम हो जाएंगे, तो जैसे कि उन्हें आपको बताया कि reasoning के भी दो पाट होंगे, general awareness के भी दो पाट हैं, दोस्तो तो general awareness जो है, वो आप तेजी से कर सकते हैं, उसके बाद आएगा math, math दोस्तो इसमें arithmetic ही ज्यादा आ रही है, जब आप देख सकते हैं, कि 90% arithmetic है, और आप कर सकते हैं, मगर हाँ दोस्तो जब भी आपको लग रहा ह इसमें अगर कहा जाए, एंटरनेम सुनने, दो तीन ऐसे हैं, जो थोड़े से अलग से आ रहे हैं, अलग से मतलब जो लोग SSC की तयारी कर रहे हैं, वो तो अपना पूरा 10-15 साल का रट के बाटते ही हैं, मगर उनसे भी थोड़ा सा हटके, एक दो, तो ऐसे में आप अगर ऐसे में तुक्का मारेंगे, तो निगेटिव में और पीछे आ सकते हैं, ठीक है, तो निगेटिव मारकिंग का भी धियान रखना है आपको, इंग्लिश भी आपको दो पोर्शन के अंदर मिलने वाली है, फिर बात करते हैं हिंदी की, हाँ, इंग्लिश में एक चीज की करे आपके पास समय कितना बचा हुआ है, लास्ट में घंदी के लिए गए, इसके लिए बहुत ही कम लोग हैं, जो समय बचा पा रहे हमें अंग्लिश और हिंदी के लिए, उसी तरिक positively पानेतर दोंडिव के लिए, तो यह जो है तो आज जो है आप मतलब इन सब चीजों पर अगर ध्यान देंगे तो वह पेपर आपको अनिश्य तरुप से और भी अच्छा होगा अब अगर कट आफ की बात कर लें दोस्तों अगर पिछली बार की अगर मैं कट आफ की बात करूं यह जो सिस्टम किया गया है ओनलाइन और साथ में यह जो कोशन लॉक करने वाला कि आप पुराने कोशन पर नहीं जा सकते इस चीज का भी इफेक्ट इसमें पढ़ने वाला है तो जहां तक जो मेरा आइडिया है वो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि अगर किसी का 120 या सिक्स्टी परसेंट आपका निगेटिव मार्किंग कटने के बाद आ रहा है तो आप जो है जैनल में सेलेक्ट मने जाएंगे और इसमें प्रीके नंबर नहीं जोड़े जाते हैं इसकी मेंस के ही नंबर जोड़े जाते हैं तो अगर आप किनारे पे भी कॉलिफाई हो करेंगे अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जिससे की वीडियो के रेगुलर नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच पाएं दोस्तों हमारा एक टेलिग्राम चैनल भी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है जहां पर मैं डेली